Hello friends, welcome to A to Z knowledge classes. आज की इस video में हम लोग देखने वाले हैं class 10th का physics का दूसरा चैप्टर प्रकाश का अपवर्तन का लघु उत्तरीय प्रश्न। तो video को अंत तक जरूर देखिए। चलिए तो video को शुरू करते हैं। चलिए देखिए, पहला नंबर प्रश्न है, प्रकाश के अपवर्तन का क्या तात्पर्य है? तो इसका उत्तर लिखना है, प्रकाश की किरणों के एक पारदर्शी माध्यम से दूसरे पारदर्शी माध्यम में जाने पर दिशा परिवर्तन की क्रिया को प्रकाश का अपवर्तन कहते हैं। चलिए अगला प्रश्न देखिए, दूसरा नंबर प्रश्न है, हमारे दैनिक जीवन में प्रकाश के अपवर्तन के उपयोग के दो उदाहरण को लिखिए। तो यहाँ पर उत्तर लिखना है, पानी के सतह पर पेंसिल का मुड़ा हुआ दिखना और दूसरा लिखना है पानी में सिक्के का ऊपर उठा हुआ दिखना। चलिए अगला प्रश्न देखिए, तीसरा, प्रकाश की एक किरण का अपवर्तन दिखाने के लिए किरण आरेख खींचे। देखिए इस वाले प्रश्न का उत्तर लिखने के लिए भारती भवन के पुस्तक है उसके पृष्ठ संख्या 24 में एक चित्र दिया हुआ है 2.4, से देख करके चित्र को बना लीजिएगा। चलिए तो आगे देखते हैं। देखिए चार नंबर प्रश्न है, हवा में चलती हुई प्रकाश की एक किरण जल में तिरछे प्रवेश करती है, क्या प्रकाश किरण अभिलंब की ओर झुकेगी अथवा अभिलंब से दूर हटेगी, बताएं क्यों। इसका उत्तर लिखना है, अभिलंब की ओर झुकेगी क्योंकि जल सघन माध्यम है, हवा के तुलना में सघन माध्यम में प्रकाश की चाल कम होती है जिससे प्रकाश अभिलंब की ओर झुक जाती है। चलिए अगला प्रश्न देखिए, पाँच नंबर, पानी में रखा हुआ सिक्का कुछ ऊपर उठा हुआ प्रतीत होता है क्यों? तो इसका उत्तर लिखना है, जब पानी में पड़े सिक्के को देखते हैं तो हमें सिक्के ऊपर उठा हुआ प्रतीत होता है। ऐसा इसलिए क्योंकि पानी एक सघन माध्यम है, हमारे आँख जो कि हवा में होता है यानी विरल माध्यम में, तो जब पानी में पड़ा सिक्का से प्रकाश निकलकर हमारे आँखों में जाता है यानी सघन माध्यम से विरल माध्यम में, तो प्रकाश की दिशा में परिवर्तन होता है यानी वह अभिलंब से दूर हो जाता है और सिक्का अपने निश्चित स्थान से थोड़ा ऊपर दिखाई देता है। चलिए अगला प्रश्न देखिए, छः नंबर प्रश्न है, प्रकाश के अपवर्तन के नियमों को लिखें। यहाँ पर उत्तर लिखना है, प्रकाश के अपवर्तन के दो नियम निम्नलिखित हैं। देखिए पहला नियम है, आपतित किरण, आपतन बिंदु पर अभिलंब, आपतित किरण तीनों एक ही समतल में होता है। चलिए दूसरा लिखना है, किन्हीं दो माध्यमों और प्रकाश के किसी विशेष के लिए आपतन कोण की ज्या और अपवर्तन कोण की ज्या का अनुपात एक नियतांक होता है।
चलिए अगला प्रश्न देखिए सात नंबर, स्नेल के नियम को लिखकर समझाएं। तो यहाँ पर उत्तर लिखना है, स्नेल के नियम है साइन आई बटा साइन are एक नियतांक है, यानी आपतन कोण आई की जया और अपवर्तन कोण आर की जया का अनुपात एक नियतांक होता है। चलिए अगला प्रश्न देखिए आठ नंबर, प्रकाश की एक किरण पुंज पानी पर तैरते तारपीन की परत पर आपतित होती है। यदि वायु तारपीन और पानी के अपवर्तनांक क्रमशः एक दशमलव जीरो जीरो, एक दशमलव चार सात तथा एक दशमलव तीन तीन हो तो समझाएं कि किरण पुंज किस प्रकार वायु से तारपीन तथा फिर तारपीन से पानी में गमन करेगी। तो इसका उत्तर लिखना है, जब प्रकाश वायु से तारपीन में जाएगी तो वह अभिलंब की ओर झुक जाएगी, फिर जब प्रकाश तारपीन से निकलकर पानी में जाएगी तो अभिलंब से दूर झुक जाएगी। चलिए अगला प्रश्न देखिए, नौ नंबर प्रश्न है, आपको एक उत्तल लेंस, एक अवतल लेंस तथा एक कांच की वृत्ताकार पट्टिका दी गई है, उनकी सतहों को बिना छुए आप अंतर कैसे बताएंगे?
उनमें इस
इसका उत्तर लिखना है, इसके लिए हम उनको चिमटे पकड़ बारी बारी से उन्हें किसी लिखी पुस्तक के पृष्ठ के पास लाते हैं और छपे अक्षरों को ध्यान से देखते हैं। चलिए इसके बाद लिखना है पहला नंबर में, छपे अक्षर अपने वास्तविक आकार से बड़े दिखाई पड़ते हैं तो यह उत्तल लेंस है। फिर उसके बाद दूसरा लिखना है कि यदि छपे अक्षर अपने वास्तविक आकार से छोटे दिखाई पड़ते हैं तो यह अवतल लेंस है। और तीसरा में लिखना है, यदि छपे अक्षर अपने वास्तविक आकार से बराबर दिखाई पड़ते हैं तो यह वृत्ताकार पट्टिका है। चलिए इस तरह से इसका आंसर लिख देना है। चलिए अगला प्रश्न देखिए दस नंबर, किसी उत्तल लेंस द्वारा जब सूर्य की किरणों को किसी कागज पर फोकसित करते हैं तो वह जल उठता है, कारण स्पष्ट करें। तो इसका उत्तर लिखना है, किसी उत्तल लेंस द्वारा जब सूर्य की किरणों को किसी कागज पर फोकसित करते हैं तो वह जल उठता है, क्योंकि सूर्य आती प्रकाश ऊर्जा के साथ साथ उसमें ऊर्जा उत्तल लेंस से होती हुई कागज के छोटे हिस्से पर फोकसित होती है, जिससे कागज का वह हिस्सा जल उठता है। चलिए अगला प्रश्न देखिए ग्यारह नंबर, उत्तल लेंस को आंखों के सामने रखकर सूर्य को देखना क्यों मना है? तो इसका उत्तर लिखना है, उत्तल लेंस को आंखों के सामने रखकर सूर्य को देखने से सूर्य से आती ऊष्मा ऊर्जा हमारे आंखों में फोकसित होकर उसको अत्यधिक क्षति पहुंचा सकती है। इस तरह से इसका उत्तर लिख देना है। चलिए अगला प्रश्न देखिए बारह नंबर प्रश्न है, यदि किसी उत्तल लेंस पर आपतित किरण लेंस के अक्ष के समांतर है तो वह लेंस अपवर्तन के पश्चात किस प्रकार मुड़ेगी, किरण आरेख द्वारा इसे स्पष्ट करें। तो इस वाले प्रश्न का उत्तर आपको भारतीय भवन के पुस्तक के पृष्ठ संख्या 35 में जो चित्र दिया हुआ है दो दशमलव तीन एक, वहाँ से देखकर उसे बना लीजिएगा। चलिए तेरह नंबर प्रश्न है, उत्तल लेंस और अवतल लेंस के अंतरों को स्पष्ट करें। तो इसका उत्तर लिखना है, उत्तल लेंस और अवतल लेंस के निम्नलिखित अंतर है। पहला लिखना है, उत्तल लेंस के दोनों किनारों की अपेक्षा बीच में मोटा होता है, जबकि अवतल लेंस दोनों किनारों की अपेक्षा बीच में पतला होता है। उसी तरह से दूसरा में लिखना है बी में, उत्तल लेंस प्रकाश को अभिसरित करता है जबकि अवतल लेंस प्रकाश को अपसरित करता है। चलिए इसके बाद सी में लिखना है, उत्तल लेंस का फोकस वास्तविक होता है जबकि अवतल लेंस की फोकस काल्पनिक या आभासी होता है। चलिए चौदह नंबर प्रश्न है, उत्तल लेंस को अभिसारी लेंस और अवतल लेंस को अपसारी लेंस क्यों कहा जाता है? तो इसका उत्तर लिखना है, उत्तल लेंस अपने पर पड़ने वाले प्रकाश को अभिसरित यानी एक जगह फोकसित करता है, इसलिए इसे अभिसारी लेंस कहते हैं। और अवतल लेंस अपने पर पड़ने वाले प्रकाश को अपसरित यानी फैला देता है, इसलिए इसे अपसारी लेंस कहते हैं। चलिए अगला प्रश्न देखिए पंद्रह नंबर, एक उत्तल लेंस की फोकस दूरी एफ है, यदि एक वस्तु को लेंस से टू एफ कुछ दूरी से जैसे जैसे लेंस के फोकस तक लाया जाए तो उस वस्तु के प्रतिबिंब का आकार किस प्रकार परिवर्तित होगा? तो इसका उत्तर लिखना है, वस्तु को लेंस से टू एफ से कुछ दूरी से जैसे जैसे लेंस के फोकस तक लाया जाए तो उस वस्तु के प्रतिबिंब का आकार धीरे धीरे बढ़ेगा। चलिए अगला प्रश्न देखिए सोलह नंबर, लेंस की क्षमता से आप क्या समझते हैं, इसका मात्रक लिखें। तो इसका उत्तर लिखना है, लेंस की क्षमता लेंस के उस सामर्थ्य की माप है जो प्रकाश की समांतर किरणों को कितना अभिसरण या अपसरण करता है। इसके बाद लिखना है किसी लेंस की क्षमता, इसी का एक और परिभाषा है या करके किसी लेंस की क्षमता उसकी फोकस दूरी के व्युत्क्रमानुपाती होती है। इसका एस I मात्रक लिखना है पर मीटर, ये होता है एस I मात्रक, या इसे डायोप्टर भी कहते हैं, तो डायोप्टर भी लिख सकते हैं। चलिए देखिए सत्रह नंबर प्रश्न है, मुख्य अक्ष को एक्स अक्ष और प्रकाश केंद्र को मूल बिंदु मानकर आप यू, भी एवं एफ के चिन्ह कैसे निर्धारित करेंगे? चलिए इसका उत्तर लिखना है, मूल बिंदु के बाईं ओर और एक्स अक्ष पर धनात्मक चिन्ह माना जाएगा और मूल बिंदु के दाईं ओर और एक्स अक्ष पर ऋणात्मक चिन्ह माना जाएगा। इसलिए यू ऋणात्मक चिन्ह में रखा जाता है क्योंकि यह मूल बिंदु के बाईं ओर रहता है और भी और एफ दाईं और बाईं तरफ हो सकता है, इसलिए धनात्मक और ऋणात्मक चिन्ह दोनों का हो सकता है। चलिए अठारह नंबर प्रश्न है, एक उत्तल लेंस वस्तु का वास्तविक और उल्टा प्रतिबिंब लेंस से 40 सेंटीमीटर पर बनता है। यदि प्रतिबिंब का आकार वस्तु के आकार के बराबर हो तो वस्तु लेंस से कितनी दूर पर है और लेंस की क्षमता क्या है? तो इसका उत्तर लिखना है, चूँकि वस्तु और प्रतिबिंब के आकार बराबर है इसलिए वस्तु उत्तल लेंस की दूनी फोकस दूरी पर रखा है और इसकी क्षमता प्लस पाँच डायोप्टर होगा। चलिए उन्नीस नंबर प्रश्न है, कई लेंसों को एक दूसरे के संपर्क में रखकर बनाए गए लेंस निकायों का उपयोग सामान्यतः कहाँ किया जाता है? तो इसका उत्तर लिखना है, ऐसे लेंस निकायों का उपयोग सामान्यतः कैमरों के लेंस तथा सूक्ष्मदर्शी एवं दूरदर्शकों के अभिदृश्यों के डिजाइन में किया जाता है। तो आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक कीजिए और class 10th का फिजिक्स, केमिस्ट्री और बायोलॉजी का अति लघु, लघु और दीर्घ का वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए।